हेलो फ्रेंड्स, आज हम राजस्थान की जलवायु के बारे में विस्तार से पढ़ेंगे। तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम जलवायु किसे कहते हैं इसकी परिभाषा के बारे में पढ़ेंगे। सेकंड नंबर पर है जलवायु किस प्रकार की पाई जाती है राजस्थान में, फिर जलवायु का वर्गीकरण, और फिर चौथे नंबर पर जलवायु ऋतु वर्गीकरण, जिसमें ग्रीष्म ऋतु, वर्षा ऋतु, शरद और शीत ऋतु के बारे में हम जानेंगे। और फिफ्थ नंबर अंत में हम जलवायु से संबंधित अन्य महत्वपूर्ण घटनाओं को भी जानेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम जलवायु क्या है इसके बारे में जान लेते हैं। तो पृथ्वी के वायुमंडल की जो दीर्घकालीन घटनाएं होती हैं उसको तो मतलब जलवायु कहते हैं। और पृथ्वी के वायुमंडल या वातावरण की अल्पकालीन जो घटनाएं होती है उसको मौसम कहते हैं। जलवायु के अंतर्गत मतलब तीस वर्ष की औसत दशाओं को रखा जाता है। मौसम तो आपको पता है कि मतलब कभी तेज गर्मी पड़ती है, कब कभी कम गर्मी पड़ती है, मतलब अल्पकालिक घटनाएं उनको मौसम कहते हैं। आगे हम राजस्थान की मतलब जलवायु कैसी है उसके बारे में जान लेते हैं। तो पहले आप इस मैप में देखिए कि राजस्थान की स्थिति यहाँ पर कहाँ पर है। तो आपको पता होगा कि कर्क रेखा राजस्थान के दक्षिणतम जिले बांसवाड़ा और डूंगरपुर से होकर गुजरती हैं। बांसवाड़ा का अधिकांश भाग उष्णकटिबंध के अंतर्गत आता है और शेष राजस्थान के शेष सभी जिले शीतोष्ण कटिबंध के अंतर्गत आते हैं। तो उष्ण कटिबंध की स्थिति क्या है, वो है जीरो डिग्री से लगाकर दोनों गोलार्धों में साढ़े तेईस डिग्री तक, मैप में देख सकते हैं आप। और शीतोष्ण कटिबंध की स्थिति है दोनों गोलार्धों में साढ़े तेईस डिग्री से लगाकर साढ़े छियासठ डिग्री तक। तो साइड में अब इधर देखिए कि राजस्थान की स्थिति सिर्फ केवल उष्ण कटिबंध अगर आए क्वेश्चन में तो उसका आंसर सिर्फ बांसवाड़ा होगा और बाकी सभी बत्तीस जिले जो है शीतोष्ण कटिबंध के अंतर्गत आते हैं। और अगर क्वेश्चन ऐसा आए कि राजस्थान की जलवायु कैसी है तो उसका आंसर होगा उपोष्ण कटिबंधीय जलवायु। चलिए आगे चलते हैं। अब हम राजस्थान के जलवायु के वर्गीकरण कर लेते हैं। तो इसको मतलब दो दो वर्गीकरण किया जा सकता है। एक तो है सामान्य जलवायु वर्गीकरण और एक है व्यक्तिगत जलवायु वर्गीकरण। तो सामान्य जलवायु वर्गीकरण को पांच प्रकारों में बांटा गया है और इसका मुख्य आधार है वर्षा। और फिर है व्यक्तिगत जलवायु वर्गीकरण, इसमें कोपेन, ट्रिवार्था और थानफेट। कोपेन के जलवायु वर्गीकरण का प्रमुख आधार है वर्षा, थानफेट सॉरी सॉरी कोपेन का तो है वनस्पति और ट्रिवार्था ट्रिवार्था का है वर्षा और थानथवेट का है तापमान। अब हम राजस्थान के सामान्य जलवायु वर्गीकरण के बारे में जान लेते हैं। तो यहाँ पर तीन स्थिति दी गई है, पहली है जलवायु, फिर है वर्षा और वो मतलब जो जलवायु है वो किस भौतिक प्रदेश में पाई जाती है। तो यहाँ पर पांच जलवायु दी गई है। पहली जलवायु है उष्ण कटिब शुष्क कटिबंधीय जलवायु, फिर है अर्ध शुष्क कटिबंधीय जलवायु, थर्ड नंबर पर उप आर्द्र कटिबंधीय जलवायु, फिर है आर्द्र कटिबंधीय जलवायु और अंत में है अति आर्द्र कटिबंधीय जलवायु। तो पहली दोनों तो शुष्क और अर्ध शुष्क कटिबंधीय जलवायु मरुस्थलीय भौतिक प्रदेश में ही पाई जाती है। शुष्क में तो जीरो से लगाकर बीस सेंटीमीटर बारिश होती है और अर्ध शुष्क में बीस से लगाकर चालीस सेंटीमीटर तक वर्षा होती है। फिर है उप आर्द्र, उप आर्द्र में चालीस से लगाकर साठ सेंटीमीटर तक वर्षा होती है और यह अरावली भौतिक प्रदेश में पाई जाने वाली जलवायु है। फिर है आर्द्र कटिबंधीय जलवायु, यहाँ पर वर्षा साठ से अस्सी सेंटीमीटर और यह मैदानी भागों में पाई जाती है। और फिर अति आर्द्र कटिबंधीय जलवायु है, यहाँ पर बारिश सबसे सर्वाधिक होती है जो कि अस्सी से लगाकर एक सौ बीस सेंटीमीटर होती है और यह हाड़ौती प्रदेश में पाई जाती है जलवायु। तो अब आगे चलते हैं, आगे हम व्यक्तिगत जलवायु वर्गीकरण को देख लेते हैं। तो सबसे पहले आता है कोपेन का जलवायु वर्गीकरण। तो कोपेन के जलवायु वर्गीकरण का आधार हमने पहले भी आपको बता दिया है कि इसका प्रमुख आधार है वनस्पति। और कोपेन ने अपने जलवायु वर्गीकरण को चार भागों में बांटा है। फर्स्ट है ए डब्ल्यू, सेकंड है B B W H W, third number पर है बी एस एच डब्ल्यू और फोर्थ नंबर पर है सी डब्ल्यू जी। एक बार जल्दी से मैप में रिवाइज कर लेते हैं। तो आप देखिए कि सबसे नीचे जहाँ पर मतलब हाड़ौती प्रदेश है वहाँ पर ए डब्ल्यू है, ए डब्ल्यू जलवायु कोपेन के अनुसार ठीक है जलवायु वर्गीकरण है। और उसके ऊपर है सी डब्ल्यू जी और उसके साइड में है स्टेपी प्रदेश वाला बी एस एच डब्ल्यू और सबसे पश्चिम में है बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू। चलिए अब कोपेन के जलवायु वर्गीकरण को विस्तार से पढ़ लेते हैं। तो कोपेन ने ए डब्ल्यू जलवायु के बारे में बताए हैं कि मतलब यहाँ पर आर्द्र या अति आर्द्र जलवायु पाई जाती है। और ध्यान तलब रहे कि कोपेन के जलवायु वर्गीकरण का प्रमुख जो आधार है वो वनस्पति है। तो ए डब्ल्यू जलवायु में किस प्रकार की वनस्पति पाई जाती हैं? तो सवाना प्रकार की वनस्पति पाई जाती हैं। अब ए डब्ल्यू जलवायु की का विस्तार हमने मैप में अभी अभी देखा था कि सबसे नीचे हाड़ौती प्रदेश में मतलब ए डब्ल्यू जलवायु पाई जाती है। ध्यान रहे कि इसमें बूंदी शामिल नहीं है इस जलवायु में। और इसमें बांगड़ के मतलब वागड़ के ये ज़िले भी आते हैं, बांसवाड़ा, डूंगरपुर और प्रतापगढ़। और माउंट आबू भी इसके अंदर ही आता है ए डब्ल्यू जलवायु के अधिगम। और यहाँ पर मतलब जो विशेष है कि यहाँ पर सघन वनस्पति पाई जाती हैं। आगे हैं सी डब्ल्यू जी जलवायु। तो यहाँ मतलब सी डब्ल्यू जी जलवायु कैसी है? तो यह उपार्द्र जलवायु है। और वनस्पति कौन सी पाई जाती है? तो यहाँ पर मानसूनी वनस्पति पाई जाती है, जो कि मानसून पर निर्भर करती है। और इसका विस्तार है, हालांकि इसका विस्तार काफ़ी अधिक जिलों में है, फिर भी कोपेन का सबसे बड़ा जलवायु प्रदेश बी एस एच डब्ल्यू जलवायु प्रदेश है। <clears throat> फिर भी एक बार जल्दी से देख लेते हैं। आप इंग्लिश के मतलब ये वर्ड याद रखें कि ए बी सी और डी, फिर जे, फिर आर एस टी और यू. ए पर मतलब ए से स्टार्ट होने वाले ज़िले हैं अलवर और अजमेर। बी से स्टार्ट होने वाले भरतपुर, बूंदी और भीलवाड़ा। सी से करौली और चित्तौड़गढ़, और डी से धौलपुर और दौसा, जे से जयपुर, आर से राजसमंद और एस से सिरोही और सवाई माधोपुर, टी से टोंक और ऊ से उदयपुर। तो आपको बस इस बात का अधिक ध्यान रखना है कि सी डब्ल्यू जी जलवायु किस प्रकार की जलवायु है, तो यह उपार्द्र जलवायु है और यहाँ पर सर्वाधिक मतलब मानसूनी वनस्पति पाई जाती है। आगे है बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू जलवायु। तो यह किस प्रकार की जलवायु है? तो यह राजस्थान के सबसे पश्चिमी क्षेत्रों में पाई जाती है। तो राजस्थान के सबसे पश्चिम में तो मरुस्थल है, तो वहाँ पर शुष्क परिस्थितियाँ पाई जाती हैं, तो यह शुष्क मरुस्थलीय जलवायु है। और यहाँ पर वनस्पति मरुद्भिद या फिर जीरोफाइट पाई जाती है। मरुद्भिद मतलब वो जो मरुस्थल में होती हैं, कम पानी में ही विकसित होने वाली जो वनस्पति होती है वो। और इसका विस्तार है बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू का विस्तार जैसलमेर और बीकानेर में, आंशिक रूप से चूरू और श्री गंगानगर भी इसमें शामिल हैं। जीरोफाइट्स वनस्पति की मतलब को अगर परिभाषित करें तो मतलब वह वनस्पति जिसकी जड़ें गहरी हो और उसकी जो छाल होती है वो मोटी हो, वह और पत्तियां मतलब इनकी छोटी होती हैं।
तो आगे फिर आगे चलते हैं तो आगे हैं बी एस एच डब्ल्यू जलवायु प्रदेश। मतलब यह कोपेन का सबसे बड़ा जलवायु प्रदेश है और यह मतलब यहाँ पर किस प्रकार की जलवायु पाई जाती है तो यहाँ पर अर्ध शुष्क मरुस्थलीय जलवायु पाई जाती है। यहाँ पर पाई जाने वाली वनस्पति है स्टेपी और इसका विस्तार है लूनी बेसिन लूनी बेसिन, फिर नागौर, फिर शेखावटी और फिर घग्गर बेसिन। लूनी बेसिन के प्रमुख जिले इसमें हैं जालोर, बाड़मेर और जोधपुर और पाली। फिर और शेखावटी में तो आपको पता ही है चूरू, सीकर और झुंझुनू आते हैं। और घग्गर बेसिन में गंगानगर और हनुमानगढ़। और सबसे विशेष में तो अंत में यही है कि मतलब यह कोपेन का सबसे बड़ा जलवायु प्रदेश है। आगे हम आगे चलते हैं, आगे है ट्रिवार्था का जलवायु वर्गीकरण। तो ट्रिवार्था के मतलब जलवायु वर्गीकरण का प्रमुख आधार रहा था वर्षा। तो इसने इन्होंने भी मतलब चार प्रकार के जलवायु प्रदेशों के बारे में बताया था। तो इन मतलब कोपेन के साथ इनकी तुलना की गई है। तो सबसे फर्स्ट में तो पहले कोपेन लिखा गया है, फिर ट्रिवार्था। और ट्रिवार्था ने जो मतलब इन जलवायु प्रदेशों की मतलब जो वर्षा सेंटीमीटर में बताई है वो उनके सामने लिखी हुई है। तो ट्रिवार्था के नीचे मतलब जो सबसे पहले जलवायु प्रदेश है वो है ए डब्ल्यू, और यहाँ पर मतलब सौ सेंटीमीटर वर्षा होती है। यह ए डब्ल्यू वही प्रदेश है जो मतलब कि कोपेन का ए डब्ल्यू वाला क्षेत्र रहा है, मतलब हाड़ौती प्रदेश के मतलब वो जो भी था। फिर है सेकंड नंबर पर कोपेन का मतलब कोपेन के नीचे सेकंड नंबर पर बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू और ट्रिवार्था के नीचे हैं बी डब्ल्यू और एच, मतलब इन्होंने डब्ल्यू को डबल बार नहीं लिखा है। मतलब बी डब्ल्यू एच जलवायु क्षेत्र में दस सेंटीमीटर वर्षा होती है। मतलब सबसे पश्चिमी वाला क्षेत्र यही है जो कि कोपेन ने बताया था। फिर कोपेन का सबसे बड़ा जलवायु मतलब ये प्रदेश कौन सा था, तो बी एस एच डब्ल्यू। तो ट्रिवार्था ने इसको बताया बी एस एच, ठीक है। और यहाँ पर तीस सेंटीमीटर इन्होंने वर्षा बताई है इस जलवायु प्रदेश की। फिर है कोपेन ने फोर्थ नंबर पर बताया सी डब्ल्यू जी और ट्रिवार्था ने इसको सी ए डब्ल्यू के नाम से अंकित किया और ये इसकी मतलब औसत वर्षा बताई है सत्तर सेंटीमीटर, ठीक है। अगर कम से ज़्यादा की ओर देखें तो मतलब सबसे दस सेंटीमीटर वर्षा बी डब्ल्यू एच, फिर है तीस सेंटीमीटर वर्षा वाला जलवायु प्रदेश है बी एस एच और सत्तर सेंटीमीटर वर्षा वाला बी सी ए डब्ल्यू और सौ सेंटीमीटर वर्षा वाला ए डब्ल्यू। चलिए आगे चलते हैं। अंत में है थानथवेट का जलवायु वर्गीकरण। इन्होंने मतलब अपने जलवायु के वर्गीकरण का प्रमुख आधार तो तापमान बताया था। अगर क्वेश्चन में तापमान न दिया हो तो और वाष्पीकरण या वर्षा दिया हो तो आपको सेकंड नंबर पर वाष्पीकरण कोई मतलब आपको आंसर मानना है, ठीक है। लेकिन इनके मतलब वर्गीकरण का प्रमुख आधार तो तापमान है। इन्होंने इन्होंने भी मतलब जलवायु को मतलब चार मतलब राजस्थान की जलवायु को चार प्रकारों में बांटा था। तो फर्स्ट नंबर पर है A C A W, second number पर D A W, third number पर डी बी डब्ल्यू और फोर्थ नंबर पर है ई ए डी। तो सी ए डब्ल्यू किस प्रकार की है? तो शुष्क आर्द्र। तो यह जलवायु प्रदेश आप इस मैप में देखिए कि जो हाड़ौती प्रदेश है ना, ये इस ब्लू लाइन के नीचे नीचे वाला जो हाड़ौती प्रदेश है, तो यहाँ पर यह शुष्क आर्द्र जलवायु मतलब ये सी ए डब्ल्यू वाला क्षेत्र पाया जाता है। इसके ऊपर वाला क्षेत्र है बी ए डब्ल्यू, यहाँ पर अर्ध शुष्क जलवायु पाई जाती है। फिर है बी डी बी डब्ल्यू, जो श्री गंगानगर और बीकानेर का ये ऊपर वाले भाग है, बीकानेर संभाग के, वहाँ पर मतलब मिश्रित जलवायु पाई जाती है। और यहाँ पर ये थानथेड का थर्ड नंबर का मतलब जलवायु वर्गीकरण पाया जाता है। और फोर्थ नंबर पर है ई ए डी, शुष्क जलवायु यहाँ पर पाई जाती है। तो आपको पता ही है कि शुष्क जलवायु राजस्थान के पश्चिमी जिले मतलब जैसलमेर और बाड़मेर में पाई जाती है। तो आज की डिस्कशन में इतना ही। आज हमने राजस्थान की जलवायु के पूरा विस्तार से पढ़ा है। आगे हम राजस्थान के प्रमुख जो ऋतुएं हैं उनके बारे में विस्तार से जानेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप, आप अधिक से अधिक अपने फ्रेंड को शेयर करें और हमारे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। हम टाइम जैसे भी मिलता है तो हम वीडियो को बनाकर डालने की कोशिश करते हैं। तो अगर आपको किसी बात का भी डाउट लगे या आप किसी अन्य विषय या किसी अन्य subject के बारे में पढ़ना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। तो हमें उचित लगे लगेगा तो हम ज़रूर उस पर डिस्कशन करेंगे। तो चलिए आज की डिस्कशन में इतना ही। Thank you, thank you very much for discussion.